नमस्कार, मैं हूं समर श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं aajkikhabar. maharashtra में रातों रात बड़ा सियासी उलटफेर हो गया है। राज्य में BJP और एनसीपी ने हाथ मिलाकर अपनी सरकार बना ली है। सुबह करीब 8 बजे BJP के devendra fadnavis ने एक बार फिर मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। वहीं एनसीपी प्रमुख sharad pawar के भतीजे ajit pawar ने राज्य के उप मुख्यमंत्री पद के रूप में शपथ ली है। maharashtra की राजनीति में रातों रात हुए इस उलटफेर से सियासी भूचाल आ गया है। बयानों का दौर भी शुरू हो गया है। शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत ने कहा, राजभवन की शक्तियों का दुरुपयोग हुआ है। ajit pawar के इस फैसले के बारे में sharad pawar को कोई जानकारी नहीं थी। ajit pawar ने sharad pawar को धोखा दिया है। रात के अंधेरे में यह पाप किया गया है। ajit pawar ने चोरी की है। कल 9 बजे तक ये महाशय हमारे साथ बैठे थे, अचानक से गायब हो गए। जो व्यक्ति पाप करने जाता है वो खुद ब खुद नजर नहीं मिला पाता है। uddhav thackeray जी और sharad pawar जी संपर्क में हैं और आज भी मिलेंगे। पर सच तो यह है कि ajit pawar और उनके साथ गए विधायकों ने छत्रपति शिवाजी महाराज और maharashtra का अपमान किया है। ajit pawar के फैसले पर ncp chief sharad pawar ने कहा कि BJP को समर्थन देने का ajit pawar का फैसला निजी है, इसमें एनसीपी की सहमति नहीं है। हम उनके फैसले को समर्थन नहीं देते हैं। फडणवीस ने कहा, लोगों ने हमें स्पष्ट जनादेश दिया था, लेकिन शिवसेना ने नतीजों के बाद अन्य दलों के साथ गठबंधन करने की कोशिश की, जिसके बाद राष्ट्रपति शासन लगा। maharashtra को स्थायी सरकार की जरूरत है, ना कि खिचड़ी सरकार की। उप मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेने के बाद ajit pawar ने कहा, 24 अक्टूबर को नतीजे आने से लेकर अब तक कोई पार्टी सरकार नहीं बना पा रही थी। maharashtra में किसानों के मुद्दे समेत कई दिक्कतें थीं, इसलिए हमने एक स्थायी सरकार बनाने का फैसला किया। सभी को हैरत में डालने वाले इस शपथ ग्रहण को sharad pawar का राजनीतिक मास्टर स्ट्रोक बताया जा रहा है। sharad pawar ने बृहस्पति रात को कहा था कि राकपा, कांग्रेस और शिवसेना में इस बात को लेकर सहमति बन गई है कि uddhav thackeray नई सरकार का नेतृत्व करें। प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट करके दोनों नेताओं को बधाई दी। पीएम ने ट्वीट किया, devendra fadnavis और मुख्यमंत्री और ajit pawar को डिप्टी सीएम के रूप में शपथ लेने के लिए शुभकामनाएं। मुझे विश्वास है कि वो maharashtra के उज्जवल भविष्य के लिए लगन से काम करेंगे। maharashtra से और देश दुनिया से जुड़ी तमाम अन्य खबरों के लिए जुड़े रहें aajkikhabar के साथ।